हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका study 1.2 में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको मैथ के एक majedar sawal बताऊंगा जो एज से संबंधित है, जिससे आपका कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से देखना, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर सवाल है, राजू जब आठ साल का था तब वो अपने भाई से दो गुनी उम्र का था। अब राजू अठारह साल का है तो उसके भाई की उम्र कितना होगा? दोस्तों, सवाल बहुत मज़ेदार है, ध्यान से देखते रहना। इसमें बोला है राजू जब आठ साल का था तब वो अपने भाई से दो गुनी उम्र का था। मतलब राजू आठ साल का था तो अपने भाई से दो गुनी उम्र का था, मतलब इसका भाई चार साल का था तभी वो इसकी डबल था आठ साल का। अब बोला है कि राजू अब आठ साल अठारह साल का है। कितने साल का है? अठारह साल का है। तो उसके भाई की उम्र कितना होगा? बहुत बच्चे सोच रहे होंगे यहाँ डबल था तो यहाँ भी हो जाएगा नौ साल हो जाएगा, लेकिन नौ साल आंसर इसका नहीं होगा। मान लीजिए आपका एज बीस साल है और आपका भाई का एज अठारह साल है, तो क्या पचास साल के बाद ये दो साल का ही अंतर रहेगा? जी हाँ दोस्तों, पचास साल के बाद भी दोनों भाई का एज का डिफरेंस दो साल ही रहेगा, ना कि डबल हो जाएगा, घट जाएगा। क्योंकि जो एज का डिफरेंस होता है वो हमेशा सेम होता है। तो सेम चीज़ यहाँ यही लगाएंगे। यहाँ भी इसका डिफरेंस कितना है, दोनों भाई का डिफरेंस है चार साल का, तो इसका भाई का एज कितना हो जाएगा? चौदह साल हो जाएगा, ना कि नौ साल, नौ साल हो जाएगा। ठीक है, कभी भी एज का डिफरेंस हमेशा सेम होता है, तो इसका भाई का एज कितना हो जाएगा? चौदह साल हो जाएगा। आशा करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। इसी टाइप की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर लेना। धन्यवाद।